गुट मॉनिंग, मैं मॉम्ता बाजबे होली निकल गई है और अब हम गुजिया पपड़िया के काम से काफी हद तक मुक्त हो गए हैं हाला कि हमारा किचिन का काम तो कभी खत्म नहीं होता पर किचिन के साथ साथ यदि आप चट पर गार्डन भी बनाते हैं तो फिर उसका आनंद ही अलग है तो चलिए मैं आज फिर अपना गार्डन दिखा देती हूँ कि जो गर्मी की सबजिया मैंने लगाई थी उनका क्या हाल है कौन-कौन सी सबजिया किस स्टेज पर आ गई है यदि आप गार्डन लवर हैं तो आपको बता दूँ कि गर्मियों में यदि आप सबजियां उगाना चाहते हैं तो उनकी बॉआई हमें फरवरी मार्च में कर देना चाहिए अभी हाला कि मार्च ही चल रहा है मार्च का आखरी सब्ता है यह अभी यह थी आपके थोड़ा सा भी तापमांद ठीक है तो आप सीट सोईंग कर सकते हैं और देखिए यह बेले हैं यह है पतली और लंबी बाली ककड़ी फरवरी में हमने इने बोया था और अब देखिए यह फूल पर आ गई हैं और बारीक बारीक चोटे चोटे फल भी बन रहे हैं जल्दी ही लगबग एक हफते के अंदर जब इसमें लंबी लंबी ककड़ियां लटकेंगी तो मैं आपक और साथ ही आपको ये भी बताओं कि इसे फरवरी में क्यों बोया जाता है क्योंकि ऐसे तो ये गर्मी की फसल है रेट के किनारे धूप में होती है लेकिन इसको मौश्चर कुप चाहिए होता है और मई जून आते तक ये बेले अगर फरूटिंग पे आ जाएं बढ़कर त हम सकसेज नहीं होती है और ये भी मैंने आपको बताया है कि देखिए डेवल मंजल का नेट बना है हमारा वो जो उपर वाला नेट है न वो तो पर्मानेंट है और वो हम बरसात में उस पे सबजियां चड़ाते हैं और ये देखिए जुकीनी ये ऐसे सबजी है कि जो कदू परिवार की सबजी है और इसे हम ग्रो बैग में भी लगा सकते हैं बड़े गमले में भी लगा सकते हैं हाला कि मेरे पास थोड़े चोड़े कंटेनर हैं तो मेरे लिए बहुत आसान हो जाता है और जो मेरा ही ड्रम है इसमें मैंने दो पौधे लगाए हैं और ये भी ठंड में भी लगती है और यह फरवरी मार्च में भी लग जाती है और इसको फैलने के लिए बहुत सारी जगे नहीं चाहिए और जहां तक special care की बात है तो वो कुछ नहीं चाहिए लेकिन सारी ही सबजीयों को जो मिट्टी चाहिए वो इसको भी चाहिए आज हम इसकी हार्वेस्टिंग कर रहे हैं यदि आपने इसकी सबजी नहीं खाई तो आप बना कर खा कर देखें अच्छी स्वादिस्ट लगती है जैसे लौकी कद्दू उसी तरह का मिलता जुलता स्वाद होता है और देखिए एक कौने में ये ककड़ी लगी है खीरा पहले जो ककड़ी आपने देखी बेल वो पतली वाली लंबी ककड़ी है और ये है खीरा तो जल्दी हमें खीरा भी खाने को मिलेंगे और एक प्लास्टिक का टब है हमारा पुराना तूटा हुआ हमने उस में लगा दिये हैं तो गर्मी में हर सबजी तो नहीं होती लेकिन काफी कुछ सबजी हम उगा सकते हैं अगर हम उन्हें सही समय पर बुआई कर दें यानि कि फरवरी मार्च तक हम अगर बुआई कर दें मैंने तो फरवरी के पहले सब्ता हमें कर दी थी तो अब तेज गर्मी आते आते तक ये सब फ्लारिंग प्रोटिंग तक आ गई है और अच्छा खासा आकार भी ले लिया है और जब लगे कि बहुत तेज गर्मी है तो हमें ग्रीन नेट भी लगाना चाहिए और अगर ग्रीन नेट नहों आपके पास तो सूखे पत्तों की इमल्चिंग से भी काम चल जाता है मेरी छट जो है नासल में तीन मंजिल के उपर है तो सच में बहुत ज़्यादा टेंपरेचर होता है और सबजी का होना बहुत मुश्किल होता है मैं उगाती हूँ तो मैं ही जानती हूँ कि सबसे ज़्यादा महनत इसी महने में करनी पड़ती है ठेंड में बहुत कम पाने की जरूरत होती है बहुत कम महनत में सबजीयां तर्यार हो जाती है यही मिट्टी है सब यही टब है लेकिन ठेड में इतनी दिक्कत नहीं होती और इसी के चलते मैं गर्मी में कम सब्जियां होगाती हूं मेरे बहुत सारे तो ग्रोब अभी खाली पड़े हैं और यह देखिए कुछ सीजनल है जो अब बिल्कुल आखरी स्टेज पर है हलांकि यह जो फूल है यह कारनेशन है कुछ पिंक है तो यह अगर हम पूरी साल भी इनको सही थोड़ा सा माहौल देते रहें यानि कि रोज नहला दें मौस्ट करते रहें डेड हडिंग करते रहें तो यह पूरी साल भी चल जाते हैं लेकिन वह रौनक तो नहीं रहती जो होना च चाहिए जैसी कि मेरी यह सेम है यह फरवरी में लगाई हुई सेम देखिया फल रही है और हां इसने बहुत आकार नहीं लिया लेकिन हमारे खाने लाइक मतलब हम दो तीन-चार जन के लाइक का जो परिवार है तीन-चार रों का उतनी सबजी उतरती है आराम से और मैंने क् भी फ्रूटिंग शुरू हो गई है तो हाइब्रीट का यही तो मजा है कि बहुत जल्दी फलने लगती है पैतालिस से पचास दिन मैक्सिमम साट दिन में तो सब्जी आप फलने ही लगती है तो आप अगर नए हैं सब्जी आउगाना चाह रहे हैं तो यह मत करना घर्मियो कैसे होगा सके नहीं कैसा लगा वीडियो कमेंट करके जरूर बताएं मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार